नमोनो नमोनो चलिए तो अब अपना प्रक्रसंग को लेकर के चर्चा प्रारम्ब करते हैं अब वेई भाव समास चल रहा है अब इस सूत्र में कुछ अर्थों में अब वेई भाव समास का उदाहरन रह गया है उसी के उपर में चर्चा करते हैं तो अभी तक अपन इस सूत्र में अब्यम विभक्ति इत्याद की द्वारा जो भिन भिन अर्थों में अब्यका समास कर रहा है उसमें विभक्ति समीप सम्रिध्धी और व्यरिध्धी अर्था भाव तो व्यरिध्धी तक अपन आ गये थे अर्था भाव तक नमुनम आचार्ये तो व्यरिध्धी का उधाहरन अपनने देखा था कि यवनानाम व्यरिध्धी दुर यवनम में व्यरिध्धी का वाचक दुर था और उसका यवन के साथ में समास किया था तो वहाँ एक प्रसंग आया था कि ब्यारिध्धी में भी अभाव ही है किसी तरह से चूंकि बिगत है रिध्धी जिसका तो रिध्धी का अभाव ही बोध हो रहा है तो अभाव अर्थवताने के लिए आपने अलग से अर्थाभाव किया ही है तो इसका ग्रहन क्यों किये तो सामानी रूप से ये चर्चा थी कि अभाव कई तरह से होते है तो अर्था भाव इत्यादी के द्वारा जो समास होगा वो अत्यनता भाव जहां रहेगा दूसरी बात ये है कि जहां द्रव्य का अभाव अधि बोद होगा वहां यहां इस दुर्यवनम में जो जिसके साथ में समास कर रहे है उस द्रव्य का अभाव बोध नहीं हो रहा है उसमें रहने वाली जो रिद्धी है तो रिद्धी की प्रधानता है रिद्धी का अभाव बोध कर रहा है यवन का अभाव नहीं इसलिए यहां प्रथक है स्वरूप उससे इसलिए अलग से बोध कराया तो यवनानाम व्यरिध्धी इस प्रियोग में न तो अत्यनता भाव है और नहीं ये द्रव्य का अभाव बता रहा है इसे लिए रिध्धी के अभाव अर्थ को बताने के लिए ये अलग से उदाहर्ण दिया उसी के बाद में रिध्धे अभावं के बाद समीब सम्रिधी व्यरिध्धी और अर्था भाव जो चर्चा चल दे थी उसका तुरत फिर उदाहर्ण दिया समझाने के लिए मक्षि का नाम अभाव है निरमक्षिकम यहां मक्षियों का अभाव तो द्रब्य विशेश जो है मक्षी तो इस मशक का अतिनता भाव बूद कराने के लिए दिया इसलिए कहा कि रिध्धे अभाव हमें थोड़ा सा ध्यान रखेगा वहां के अभाव में और यहां के अभाव में अंतर तो रिध्धे के अभाव में हमने क्या कहा कि समस्यमान जो पदार्थ है उसका यदि अभाव बूद होता है वो अर्था भाव में जाएगा लेकिन यदि समस्य गत जो शब्द है उसमें जो रहने वाला गुणधर्म है उसको यदि अभाव बूद कराएंगे वो अभाव यहां लिया जाएगा इसलिए यवनानाम्य रिद्धी में यवन का अभाव नहीं बूद कर रहे है यवन में जो रिद्धी है उसका अभाव बूद हो रहा है इसलिए रिद्धे की प्रधानता है तो इसलिए यहां यह अंतर है लेकिन अर्था भाव जब करेंगे तो वहां अर्था भाव में जि मक्षिक इसलिए इस मक्षिका का अभाव बूद कर रहे हम तो इसलिए दोनों में अंतर है तो इसी बात को समझे तो मक्षिका नाम अभाव का यहां जो अर्थ है अभाव उस अभाव अर्थ का बूदक यहां अभ्य है निर तो निर का वाचक होने के कारण आप करेंगे मक्षिका नाम मक्षिका आम और निर ये स्थिति बनेगी इस स्थिति बनने के बाद हम यहां समास करके पूर्व प्रियोग कर लेंगे अभाव अर्थ में समास हो गया पूर्व प्रियोग हो गया विवक्ति का लूप ये सारी प्रिक्रिया करके निर्मक्षिका अब निर्मक्षिका जो है फिर इसके आ को हरसु कर देंगे हरसुने के बाद निर्मक्षिक बनेगा सू लाएंगे सू को हम कर देंगे तो क्या बनेगा निर्मक्षिकम ये प्रियोग हो जाएगा तो इसलिए अब यहां पर में इसी बात को ये समझ लीजिए कि कहते हैं कि अत्यनता भाव जो अर्थ होगा वही होगा। इसलिए अत्यनता भाव ही बता रहे हैं यहां मक्षिक का। इसलिए घटह पटो न इत्यादी जो अभाव है उस प्रकार का अभाव बोध में यह अभी भाव नहीं होता है। इसलिए अत्यनता भाव जहां विवक्षित रहेगा वही करेगा। इसलिए इस सूत्र में अर्था भाव जो खा अर्थ शब्द का ग्रहन किया। यह अर्थ कैसे निकला के अत्यनता भाव ही लिया जाएगा। अर्थ ग्रहन सामर्थ्याद। अर्थ ग्रहन सामर्थ से यहां अर्था भाव का मतलब ऐसा अभाव है जो अभाव अत्यनता भाव हो उसी में ये करेगा। इसलिए आगे जब अभाव आएगा तो अत्य अर्थ का उदाहरन अब साथ में ही देख लिजिए। तो समीव सम्रिद्धी बियर धैर्था भाव आत्यया अत्यय तो एक अर्था भाव यहां आ गया उसका उदाहरन दे दिया निर्मक्षिकम समस्यमान पद कौनों गया मक्षिक उस मक्षिक का अभाव बोध करा दिया और यहां अभाव अत्यंता भाव है अन्य था दूसरा उद द्वंग्ष अर्थ को बता रहा है तो द्वंग्ष जो होगा वह भी अभाव है तो द्वंग्ष जो है वह अभाव है तो ऐसी सित्य में अभावत पे इसका ग्रहन हो जाना चाहिए तो कहा कि नहीं यह जो द्वंग्ष है यह अत्यनता भाव नहीं है तो इसलिए अत्यनता भ इस लिए अभाव में यहां पर्में पूरू सूत्र से नहीं हो सकता था इसलिए अलग से अत्य अर्थ में ही किया और उसका उदाहरन दे रहा है क्या उदाहरन दिया अत्ययो धंग्ष और हिमस्य अत्ययो इति अतिहिमम तो हिम जो है उसका अत्य होना धंग्ष हो जाना तो धंग्ष क्या चीज है सामानी रूप से बच्चे को समझने के लिए कहते हिम तक का मतलब क्या होता है परवत पत्थर बर्फ जिसको कहलो उसका अत्य हो गया अत्य हो गया क्या मतलब धंग्ष हो गया तो धंग्ष हो गया तो बने बर्फ पिघल गया इतिर था तो ऐसा प् हिमस्य अत्य यहा, तो सस्थी के साथ में सम्मंद करके और अत्य का प्रयोग करके विग्रा वाक्य में सस्थी दिया, धंग्ष का सम्मंद है उस वस्तु से जिसका धंग्ष बोद कर रहे हैं, इसलिए हिमस्य में सस्थी, अत्य अर्थ का वाचक है, अती उपसर्ग, उसका कर समास होने के बाद पूर प्रिओग होने के बाद अति हिम से सूलाएंगे अधिम होतनगा इसलिए यडी यह दि कहते हैं कि एसा ही अहाग लिया इसलिए जदी प्रियोग करते हैं दूसरा कहता है पटस्य अभाव तो पट का जो अभाव है तो इस पटका प्राग भाव जदी पट जो था उसका अभाव जदी बोध कराएंगे कि निश्पटम तो इस पटका अभाव बोध तब हो रहा है कि जब पूर्में पट था निस्पटम ये समास नहीं होता है अब गतम इस तरह से इन सूत्रों में तीन प्रकार के अभाव का बूद कराया है तो एक जगा अत्यनता भाव है एक जगा गुण का अभाव है एक जगा आपका प्रद्धंशा भाव है तो इस तीनों अभावों में अंतर होने के कारण दीरे आगे बढ़ते है तो विभक्ति, समीप, सम्रिध्धी, वियरिध्धी, अर्था वाव, अत्ये और आगे आगे असंप्रती तो असंप्रती जो है इस अर्थ में तो असंप्रती शब्द को थोड़ा सा बच्चे आप लोग समझ लिजे असंप्रती यहां विशेश अर युक्त नहीं है ये इस अर्थ का इस असंप्रती शब्द का अर्थ है तो संप्रती शब्द का अर्थ हम जानते हैं संप्रती इदानीम ये सब अभी इस समय अर्थ का बोधक होता है तो यहां असंप्रती हम बोलते हैं लेकिन इस असंप्रती का अर्थ ये करेंगे कि संप्रत्व ने इस समय नविज्जिते ठीक नहीं है अर्थात अभी यहां उपयुक्त नहीं है इस अर्थ को ये बताएगा क्यों ऐसा करना पड़ा हमें? क्योंकि जो संप्रत्व नहीं है उसको जब हम समास किया है अपयान ने किये हैं यहां और प्रयोक कर रहे है असंप्रती तो नए समास है तो नए समास जो होगा वो समास सामर्थ में ही होता है तो यदी हम जब तक सामर्थ नहीं आएगा तब तक यह असंप्रती शब्द ही नहीं बनेगा इसलिए सामर्थ लाने के लिए समास लाने के लिए यहां पर में और जो शब्द है उसको क्रिया के साथ सामर्थ हमने किया और क्रिया क्या करेंगे तो युज्यते इस क्रिया के साथ में इसका सामर्थ बनाया तो इसीलिए नए समास के दो अर्थ होते हैं, एक अर्थ होता है तत परियुदाश और एक अर्थ होता है नए प्रसज्य प्रतिशेद, तो नए के दो अर्थ होते हैं, दो अर्थों में नए का प्रियुग होता है, नए के तो विवने छे अर्थ होते हैं, अलग बात करेंगे कि कहीं अभाव अर्थ होता है कहीं अल्प अर्थ होता है ये सब सारी बाते लेकिन वो अर्थ भिन है लेकिन दो प्रकार के नए का प्रियोग होता है तो इसलिए दो तरह के नए कहे जाते हैं तो नयों दो समाख्या तो परियुदास प्रसज्य को प्रसज्य को तो परियुदास और प्रसज्य उसी को प्रसज्य प्रित्सेद कहते हैं तो कहां परियुदास होता है, कहां प्रशज्य प्रिच्चेद होता है, तो यत्र उत्तर पदेन सहन नय, जहां बादवाले पद के साथ में नय का अन्वय होता हो, वहां परियुदास होता है. जैसे हम कहते हैं अब ब्राम्हन हा, तो यहां नय का उत्तर पद जो पद है ब्राम्हन इसके साथ में समास है, इसलिए इसके साथ में अन्वय होने के कारण यहां परियुदास है, लेकिन यत्र जहां पर में नय का क्रिया के साथ में अन्वय होता है, वहां प्रसज्य प्रतिशेद होता है, तो यहां असंप्रती का हम अर्थ कर रहे हैं संप्रती नयुज्यते, युज्यते जो क्रिया है इस क्रिया के साथ अन्वय करके नय का सामर्थ बना करके फिर हम समा इसलिए सामर्थ होता है क्रियापत के लाने से इसलिए असंप्रती शब्द का बिग्रह वाक्य में अर्थ करेंगे संप्रती न युज्यते अभी ये ठीक नहीं है तो बिग्रह वाक्य में ऐसे ही लिखना पड़ेगा तो जो चीज अभी उपयुक्त नहीं है उसको बताने के लिए जो वो शब्द देंगे जिसकी उप्युक्तता नहीं हम सिद्ध करेंगे जैसे उदाहर्ण के तोर पर दे रहा है निद्रा संप्रती नयुज्यते अध्येनम संप्रती नयुज्यते तो इत्यादी जो हम भाक्य बोलेंगे तो क्या चीज अभी उप्युक्त नहीं है निद्रा सोना सोना अभी ठीक उप्युक्त नहीं है क्यों बहुत महगा हो गया नहीं महगा तो वैसे भी हो गया कि लोग को निंद भी कितने आएगी तो यहां क्या चीज की उप्युक्तता न नयुज्यते संप्रती नयुज्यते इसका वाचक अब्याय रखे हम अती तो अती इस अब्याय के साथ में निद्रा को लाए युज्यते क्रियापद है इसलिए प्रथमा में निद्रा प्रथमांतपद है तो निद्रा सू और संप्रती नयुज्यते का वाचक अती समाज कर लिया किस अर्थ में कौन सा अर्थ अभी चल रहा है असंप्रती अर्थ में असंप्रती अर्थ में समाज करके वही विवक्ति का लोग पूरु प्रियोग कर लेंगे इस्तित बन जाएगी अति निद्रा इस्त्री बाचक शब्द है इसलिए हरस्व करके प्रियोग बन जाएगा अतिनिद्र और अतिनिद्र के साथ में सू लाएंगे सू को हम कर देंगे प्रियोग बन जाएगा अतिनिद्रम तो इस समय में सयन ठीक नहीं है इतिर था तो ये किताब वो तो किवल एक मात्र प्रतीक है ये अर्थबूद कराया जाता है कि आप इसी तरह से अन्य जहां कहीं भी प्रयोग बनाना चाहेंगे उस अर्थ में आप कर लेंगे अब गतम तो चलिए अत्य अर्थ भी हो गया अब उस अहो असमप्रती अर्थ अब इसके बाद में अर्थ है शब्द प्रादुर्भाव अर्थ में अब व्यायका जब शब्द प्रादुर्भाव अर्थ हो तो समास होगा अब यहाँ ध्यान रखे कि शब्द प्रादुर भाव ये शब्द जो है इसको थोड़ा सा बच्चे आप सब को समझना चाहिए अच्छी तरह से क्या चीज़ है ये शब्द प्रादुर भाव तो जिस शब्द का हम समास करना चाहेंगे जिस शब्द का समास करना चाहेंगे उसी सब्द का या उसी शब्द में जो रहने वाला धर्म है उस धर्म को यदि प्रकासित करना चाहते हैं उसी धर्म का बोध कराना चाहते हैं तो उसी शब्द का स्वरूप उसी शब्द के अर्थ का प्रकासन करना यहां सब्द प्रादुर्भाव सब्द से अभिप्रेत है बात समझ भी आरे बात तो यदि कोई यह नहीं कि सब्द को उत्पन करता है तो शब्द को उत्पन नहीं करता है जो शब्द प्रयुक्त है उस शब्द में रहनी वाला जो धर्म या उस शब्द का जो स्वरूप उसको प्रकासित करना ही यहां शब्द का प्रादुर्भाव कहा जाएगा इसलिए अच्छी तरह से समझ लें कि सूत्र में जो शब्द प्रादुर्भाव शब्द है वो शब्द का प्रकाशन करेगा तो यहां सब्द प्रकाशन विवक्षित है जैसे उदाहन से समझे जैसे हमने खा इती हरी तो इती हरी तो हरी शब्दस्य प्रकाशह यह इसका अ शब्द का प्रकास कर रहा है प्रकास क्या करेगा तो हरी शब्द के स्वरूप का बोध करा रहा है कि ये हरी शब्द या हम यदि उस हरी के गत अर्थ जो वैशिस्ट है उस वैशिस्ट का प्रतिपादन कहीं करेंगे अरे हरी इसको कहते हैं ये है हरी ये है हरी का वैशिष्ट्य इस तरह के हरीगत जो विलक्षनता है हरीगत जो सामर्थ है उस सामर्थ का यदी प्रकाशन अभिप्रेत होता है तब उस हरीगत वैशिष्ट्य रूप का वैशिष्ट्य प्रकाशन करना हो अर्थगत हैं उस सब्द में रहने वाला धर्म का प्रकासन तो किसी भी समस्यमान पद से उसमें रहने वाला स्वरूप उसका जो स्वरूप उसका जो वैशिष्ट्य वो यदी हमें किसी को बताना है उस अर्थ की प्रधानता यदी करनी है तो उस अर्थ में ये समास होगा तो यहां की लिए फिर इती शब्द दिया कि हरी शब्दस्य प्रकास है तो हरी निष्ठ जो प्रकास है उस प्रकास का हम उसको प्रकासित कर रहे हैं तो इस बात को बताने के लिए यहां विग्रवाके फिर इती दिया इती इसलिए दिया कि हमने आपको कहा था इती शब्द के द्वारा अंगुल्या नर्देश बोध होता है और अंगुल्या नर्देश किसका करेगा जो पूर्व में तुरत बोध किया गया है इंगित किया गया है तो अंगुल्या नर्देश उसी का होता है जो साक्षात प्रियुक्त होता है साक्षात तुरत अभ्यवधान का अभ्यवधान कर दो गृष्णा वाकास में पढ़ांगा यह मेरा संकल्प है यह पद के द्वारा पूरू अभ्यभित पूरू में जो बाते कही गही chili है उसका बोद कराइगा तो जो भी सब्ध हम प्रयोग करेंगे पूरूमें तो अब्यभित पूरूमें जो रहे इसलिए यहां इती के द्वारा हरी निष्ठ जो विलक्षनता है रिष्ठ जो प्रकास है उसको द्योतित कर रहा है इसलिए कहते हैं तो इती हरी इत्यर था अब यहां हरी शब्द का जो हमने कहा कि सब्द का सुरूप लेगा तो सब्द सुरूप पर हो जाएगा तो प्रकास क का संबंद किसके साolithic है , उसका संब उस्यला क्यण कर दो इस तरह से हम संब्दस्य जोड़ेंगे संब्दस्यल जोड़ करेंगे पूरों संब्द की प्रखासन अर्थ दो कर रहे हैं , ये वर में पता के अन्य था समासगत केवल इती शब्द को देखकर हमको पता नहीं चलेगा कि यहाँ शब्द प्रादुर्भाव अर्थ है तो चलिए इस तरह से तो यहाँ शब्द प्रकास अर्थ जो है वह इती शब्द के द्वारा बोध हुआ हरी शब्दस्यव में शब्द को देखरके रहा है इसे लिए विग्रावाक्ष में अलोकिक जब विग्रा करेंगे तो हरी यही करेंगे इती यहो जाएगा शब्दप्रका प्रादरुभाव अर्थ होगा समास करेंगे विवक्तिका लोब करेंगे इती हरी इतिहरी बनने के बाद अब अब्वीभाव है, अब्वीभाव में अकारांत होता, तो हम सुको अमादी करते, चूकि ये इकारांत है, इसलिए अब्वे संग्या होने के कारण, अब्यादाब सुपह से हम सुका क्या कर देंगे लोग, तो प्रियोग बन जाएगा इतिहरी, अ पस्चात अर्थ में भी समास होता है। पस्चात अब्याय का अर्थ यदी पस्चात बताने के लिए भी सुबंत के साथ में समास होगा। तो जिसके पस्चात हम बताना चाहते हैं, उदाहरं दे रहा है विश्णो हो पस्चात इत्यर्था, तो विश्णू के बाद, तो यहां बाद अर्थ को पस्चात अर्थ को बताने वाला अव्य है अनू, इसलिए यहां अनू का पस्चात अर्थ द्योतित होने के कारण, जिसक के पखचातबोध करेंगे तो उसलिये भी पखचात का भी शंबंध है जिस से कर रहे हुनी के साथ इसलिये शश्चंतबोध है शंबंध है शंबंध अर्थ में के सेथ लक्षना सथि कर लेते हैं तो हरी विश्णू में सस्थी हो गई तो विश्णू यंश् subscribe फिर उसके बाद में पश्चात का वाचक अब्या हो गया अनू इसी तरह से अनू विष्णू जब बन गया अबीभाव हो जाने के बाद वही सू लाएंगे सू का लोप हो जाएगा अनू विष्णू ये प्रियू बन जाएगा तो सिधा सिधा यहां ध्यान लखना है अनू जब यह अब्य है यह पश्चात अर्थ का वाचक है अब आप अच्छी तरह से समझ लिजे जो पश्चात अर्थ यदी किसी का द्योतित होता है अब्य का उस अब्य के साथ में ही समास होगा क्योंकि पश्चात अर्थ करते है उसके बाद ये अर्थ तो पश्चात सब्द का भी है लेकिन पश्चात जो शब्द है इस सब्द के साथ में हम समास नहीं करेंगे क्योंकि पश्चात अर्थ का वाचक ये नहीं है स्वयम पश्चात अपने स्वरूप को लेकर के उपस्थित हो रहा है और हम उस पश्चात अर्थ का वाचक अन्य जो कोई शब्द होगा उसी के साथ में कर रहे है तो अनु जो है यहां पश्चात अर्थ का बोध करा रहा है पश्चात अर्थ यहां पश्चात सब्द का भी है लेकिन सब्द स्वरूप होने के कारण हम यहां उस पश्चात सब्द के साथ समास नहीं करते हैं कथंगन करियते क्यों नहीं करते हैं कि इसलिए कहते हैं कि हमारे भाष्यकार ने पश्चात स्रंग्षते धंग्षते इत्यादी प्रयोग में पश्चात सब्द को रख करके समास विधान नहीं किया है अतहा अर्थ को लेकर के चलने वाला ये है समास तो इनिन अर्थ का वाचक जो शब्द होगा जो स्वरूप परक से भिन्द होगा वहीं पर में समास होगा तो पश्चात सब्ज तो अर्थ करेगा पश्चात का लेकिन स्वाश्वरूप परक है तो स्वाश्वरूप परक होने की कारण इसके साथ में समास नहीं होता है इसलिए उसी कहते हैं कि हम बोलते हैं ततह पस्चात उसके बाद तो पस्चात अर्थ में समास होता तो ततह पस्चात हम प्रयोग नहीं करते तो इसलिए ततह पस्चात इत्याद प्रयोग के साम दिखाए देने से पस्चात सब्दस्य समास हना क्यो न, यदि झाल तो फिर पस्चात सब्द का प्रियोग या तो पूरू में करो, तो पस्चात ततह ये प्रियोग होना चाहिए, ततह पस्चात ये प्रियोग नहीं होता है। तस्मात, पश्चात, सब्द के साथ में समास नहीं होगा, लेकिन इस पश्चात अर्थ का वाचक जो अब्य होगा, उसी के साथ समास होता है इत्यर्था. यह सब सारे सूत्र भाश्यादोस पस्टम में त्यारी चलिए अब कहते हैं कि यहां अब पस्टात अब्यम विवक्ति समीव संब्रिद्धी व्यारिद्धी अर्था भावातिया संप्रत शब्द प्राजुर्वा पस्टात यथा अब आ गया यथा तो सूत्र में बोलता है कि यथा के अर्थ में समास होगा तो यहां अब देखिए यथा के अर्थ में समास होगा इस बात के कहने से ही यह सपष्ट है यहां नहीं करेंगे यथा शब्द का जो अर्थ होगा तो यथा सब्द को छोड़ कर यथा सब्द का जो अर्थ है उस अर्थ में प्रियोग हम करेंगे तो अब जब ये अर्थ आपने कहर दिया कि यथा के अर्थ में ही समास होगा तो यथा सब्द अपने आप छूट गया और जब छूट गया तो केबल हमको ढूड़ना क्या पड़ेगा अर्थ ढूड़ना पड़ेगा तो अर्थ ढूड़ना पड़ेगा तदनु अतेव उच्चेते तदनु यहां अभी एक किसी ने लिखा है कि तदनु जो है तस्मात अनु यदि समास हो जाता यहां अभीभाब तो अनु का पुरुप्रियोग होता अनु तद प्रियोग बनता तदनु कैसे बनेगा इसलिए पश्चात अर्थ का बोध होने पर भी यहां समास नहीं होता इसलिए यह अभीभाब समास नहीं है तो यहां ध्यान रखे तो इसी तरह से हमें अब यथा का अर्थ धूढ़ना है तो कहा कि यथा के चार अर्थ होते हैं तो यह चारों अर्थों का अलग-अलग उदाहरन याद रखना पड़ेगा तो कहा क्या तो योग्यता वीप्षा पदार्था नतिवृत्ति शाद्रिश्य अर्थाह एते अर्थाह वबंति यथा सब्द स्य यथा सब्द के ये चार अर्थ में प्रियोग देखे जाते हैं योग्यता अर्थ में वीप्षा अर्थ में पदार्था नतिवृत्ति अर्थ में और साद्रिश्य अर्थ में तो इन चारों अर्थों में यथा के जो ये चार अर्थ है इन चार अर्थों में समास होगा अब चुकि इन योग गिता वीपसा पदार था नतिवृत्ति और साद्रिश्य इन चारो अर्थों में हमको समास करना था और चारो अर्थ एक सब्द का बोधक है इसलिए संक्षिप में यथा सब्द का ही उलेक कर दिया अन्य था जैसे भिंवन अर्थों में हम समास कर रहे हैं विवक्ति शमीप सम्रिधी तो भी हम करें अबीपसा पदार था नतिवृति इत्यादिशु अर्थेशु विद्यमानम जत्सुवंतम तत अब सब्यस्यति अब्यम तत्सुवंति नशा सम्यस्यति तो ये नहीं कहे क्य की इनके चारों अर्फ यदी एक ही सब्द से प्रकाशित हो रहा है तो उस सब्द मातर के ग्रहन से चारों का ग्रहन हो जाता है। अब गतम तो इस तरह से यथा के अर्थ में जो भी विद्यमान हैं उस विद्यमान अर्थ का वाचक जो अब्य होगा उस अब्य के साथ सुबंत का समास होगा अब आप लोगों को छात्रों को परिक्षा के लिए ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि आपको ये भी देखना है कि कई अर्थ एक ही उपसर्ग के होंगे अभी आपने पस्चात अर्थ को बताने के लिए अनू का प्रियोग देखा अनू का प्रियोग किया फिर हम अनू का प्रियोग अन्य अर्थ में करेंगे एक अर्थ में नहीं दो अर्थ में नहीं पाच अर्थों में करेंगे तो बिग्रह वाक्य को देख करके या समास को देख करके आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए बिग्रह के सहित ही ध्यान रखेगा, अब जैसे मानली जी हमने प्रयोग किया एक का क्रमिक चल रहे हैं, कि योग्यता अर्थ का वाचक उदाहरन दे रहा योग्यता अर्थ में, अ निथा का अर्थ जो योग्यता वो योग्यता अर्थ जिस उप्सर्ग जिस अभ्य का है उस अभ्य को लेकर के समास की बात कर रहे हैं हमने उदाहरं दिया अनुरूपम रूपस्य योग्यम इत्यर था अब यहां रूपस्य योग्यम रूप के योग्य तो रूप में जो रहने वाली योग्यता है रूप के अनुरूप यथा रूपम तथाकार्यमित्यर था, तो जुरूप में जो रहने वाली जो योग्यता है, उस योग्यता को बताने के लिए यहाँ अनुशब्द लाए, अब यहाँ अनुशब्द ला करके हम अनुरूप प्रयोग बनाएंगे, अब पहले हमने अनुविष्णू प्रयोग क तो अब समस्या ये है कि हम अनू उपसर्ग को देख करके कैसे पता करेंगे कि यहां पस्चात अर्थ है कि यहां युग्यता अर्थ है क्योंकि इतनी वो चीजे हमारी बाते बच्चों के लिए नहीं आती है दिमाग में तो कई बार बहुत क्या करते हैं उपाये शिक्षमाना जाने के लिए कई बार जितने भी ये राष्ते हैं असत्य रास्ते पर चलते हुए सत्य का रास्ता अर्थ हम जानते हैं कि यह मार्ग ठीक नहीं है सत्य नहीं है लेकिन उसको सहारा ले करके आगे तक हम पहुँचाते हैं इत्यर्था, तो लक्ष हमारा होता है छट पे चड़ना, लेकिन एक सीड़ी जो है वो ब्याज है, छट तक जाने का एक मार्ग है, तो बच्चे को हम कहते हैं बोल कबूतर वाला क, खरगोस वाला ख, गमला वाला ग, तो बच्चे को कबूतर खरगोस और गमला पढ़ाना सिखाना उद्देश नहीं है, कबूतर खरगोस और गमला के ब्याज से कखग का ग्यान कराना उद्देश होता है और जब बच्चा कखग ग्यान कर लेता है उसके बाद में वो कभूतर को भी छोड़ देता है गमला को भी और खडगोश को भी और एपल को भी A for Apple में केवल A याद रखता है, एपल छोड़ देता है, अन्यथा ग्यान होने के बाद वो कभी नहीं बोलता, एपल वाला A या कबूतर वाला को, तो ये कबूतर ख़ग, ख़ग, ये ब्याज है, बहाना है, इसके माध्यम से हम वहाँ पहुचते हैं, तो आप बच्चा को कैस समझाएं, बात पकर में नहीं आ रही, कि पस्चात कैसे करें, तो कई बार कहना पड़ता है, जब शब्द देखो, तो शब्द में देखो, थोड़ा सा सब्द पे ध्यान दे के विचार करो, हमने कहा कि योग्यता अर्थ, जब होगा, तो योग्यता एक धर्म विशेश है, गुन विशेश है, तो यदी कोई ऐसा सब्द रहे साथ में अनुका, तब तो समझ रहा कि यहाँ योग्यता अर्थ है, और यदी मालो कोई ऐसे किसी अवयभी विशेश का द्रव्य के साथ में प्रियोग है, तो समझ जाना क्रिया के साथ में प्रियोग है, तो समझ जाना क हम रूप के योग्य तो रूप के योग्य जब हम क्रिया प्रयोग कर रहे हैं तो रूप जो है धर्म विशेश है तो इस तरह से धर्म विशेश, गुन विशेश, क्रिया विशेश को ले करके यदि कोई शब्द दिखाए दे तो मोटे तोर पे इतना समझ लेना कि यहां चले कोई बात नहीं, तो रूपस से योग्यम इस अर्थ में, जो योग्यता है, उसको बताने के लिए, हमने अनु को किया, अनु अर्थ किसमे हो गया, योग्यता में, अब योग्यता क्या जीज है, जैसा शब्द प्रियोग किया, उसमें जो रहने वाला धर्म है, वही तो योग्यता होगी, मनुस्य में कोई चीज न भी करेगा तो भी उसमें योग्यता कुछ न कुछ रहेगी, मनुस्य में और कुछ न करे आदमी, तो मनुस्य होने के कारण मनुस्य तो उसमें आही जाएगा सामाने धर्म, तो वो उसकी इतनी योग्यता तो होई जाएगी कि मनु से जो योग्यता अर्थ है वह योग्यता का तात्पर हो गया यत्हार्थ है तो उस सब्द में रहने वाला जो उसका स्वभाविक स्वरूप है वही उसकी योग्यता है तो जैसा रूप है वैसा का खालि दास क्या कहते है नताद्रिश आक्रत विशेशा bearings गुन विरोधिनों दुुस्यंत को देख करके या सकुंतला को देख करके मालें लिजी। प्राय जो आकरती से सुन्दर होते हैं जिसका सरीर सुन्दर होता है जिसका जो ऑख़ा होता है प्राय वहाँ उसका आचरन विपरीत नहीं देखा पहले जमाने की बात है अब की जमाने की बात ने तो इस तरह की जो बाते थी इसका मतलब क्या है उसमें स्वरूप याथार्थ धर्म तो योगता का तात्पर यहां समझ लेना चाहिए याथार्थ जो उसका धर्म विशेश है तो साथ में हम समास करेंगे तो रूपस्य सस्थी वही स्वरूप होने के कारण संबंद संबंद होने से सस्थी विवक्त करके रूपस्य अनु करेंगे विग्रवाक्य रूप अनु समास कर लिया विवक्त का लूप कर दिया अनुरूप बन गया सूलाया सो को हम कर दिया अनु वाला धर्म कोई भी है तो अनुगुनम गुण के अनुरूप इत्य अर्था ये सारे प्रयोग कर लें तो योग्यता आगे क्या है वीप्षा वीप्षा क्या कहते हैं वीप्षा कहते हैं क्रिया की आवृति को किसी क्रिया को बार बार करने के लिए बार बार अर्थ बताने के के लिए जो क्रिया की आवरती की जाती है उसको कहते वीप्षा विकल्पे नईप्षा बताईए वीप्षा या विकल्पे मने किसी क्रिया के पुनह पुनह होना उसको बताने के लिए क्रिया की आवरती को बताने के लिए वीप्षा बोलते हैं तो वीप्षा अर्थ यह है या उस क्रिया की बार बार अर्थ जो होगा वह उसकी व्यापकता को भी बताएगा जैसे हम बोलते हैं गेहे गेहे कालीदास, गेहे गेहे धर्मा, प्रती घर में, प्रती अर्थ में, प्रती ब्रिक्ष पर तो इत्याद अर्थ में जहां समस्त का बोध कराना हो, क्रिया की सत्ता अधेक जगा पर बोध कराना हो ऐसे अर्थ को हम वीप्षा के द्वारा क्रिया की आवरती या क्रिया की व्यापकता को बताने के लिए पद की आवरती करते हैं तो जहां कहा कि विप्षा अर्थ का प्रती और उस प्रती के द्वारा विप्षा अर्थ की प्रतीती कर रहे हैं तो जिस चीज की प्रतीती हम बारबार कराएंगे या जिसका अर्थवोद हम बारबार करेंगे जिस चीज को उसको बताने के लिए उसी को विग्रह वाक्य के द विपसा अर्थ की प्रतीति के लिए किया है समास तो एक अर्थ के साथ भी होगा लेकिन चुकि यहां प्रती के द्वारा क्रिया की बार बार जो आवरिति है या क्रिया की जो व्यापकता है उस चीज को बताने के लिए कहा प्रत्यक अर्थ अर्था सभी अर्थों में तो अर् सार प्रिउक्त शब्द समास जब करेगा तो एक ही अर्थ सब्द को ले करके करेंगे तो अर्थम प्रतिशू अब यहां अर्थम में जो दुतिआ विवक्ति की है वह दुतिया विवक्ति प्रती के योग में क्योंकि ये कारक प्रकंड जब अपन पढ़ते हैं तो उसमें एक सूत्र आता है लक्षन इत्थम भूता ख्यान भाग विप्सासू प्रती परियनवह लक्षनम इत्थम भूकर्टा ख्यानम भीप्सा इन सभी अर्थों को बताने के लिए प्रती परियनू इसकी क्या होती है कर्म प्रवचनिय संग्या और कर्म प्रवचनिय संग्या के योग में दुतिया विवक्ति तो ब्रिक्षम ब्रिक्षम प्रति विद्योत ते ब्रिद्युत इत्याद तो यहां पर में प्रती के योग में दुतिया विखती होने के कारण हम अर्थम प्रती बोलते हैं अर्थम अर्थम प्रती तो कुल मिला करके भीप्षा का वाचक हो गया प्रती अर्थ आम और प्रति समास किया समास करने के बाद में वही पूर प्रयोग कर लेंगे तो क्या बन जाएगा प्रतियर्थ एकोएनस से यन कर देंगे तो क्या बन जाएगा प्रतियर्थ प्रतियर्थ बनने के बाद में बन गया प्रतियर्थम अब यहां एक बात कह रहे हैं कि एक बात जो आपने लो समास होने के कारण इसमें बिग्रा वाक्य कैसे संभव है अर्थम अर्थम प्रति ये कर नहीं सकते तो ऐसी स्थिति में या प्रियोग कैसे तका कोई बात नहीं इसलिए हमने आपको कहा कि यह जो लक्षने तमभूता ख्यानभाग विप्षास वित्याद के द्वारा जो दु गति के द्वारा नहीं अर्थ हो रहा है समास गत जो है उसको बोधरा जहां पर में समास गत नहीं है वहां तो वाक्य बनेगा तो वहां वाक्य जो है केवल समास गत वीप्षा अर्थ को बताने के लिए प्रियोग्त में है इसलिए इस तरह का बिग्रह केवल अर्थ बताने के लिए यहां दिया गया है तस्मात यह जो प्रतिशब्दस्य ये प्रतिशब्द के साथ में जो प्रयोग्या इसी बात को ध्यान में रख करके आपके इस सिद्धान्त कोमदी के मूल में ही लिख रहा है कि प्रतिशब्दस्य विपसायाम कर्म प्रवचनी संया विधान साम अर्थात अर्थात लक्षने तम्भुता ख्यानभाग विफ्सासु प्रति परियनवाह इस सूत्र के द्वारा प्रति शब्द के योग में जो दुतिया का विदान किया गया है इस विदान के सामर्थ से हम वाक्य का भी प्रियोग करते हैं अन्यता यदि समास ही होता तो दुतिया का कोई प्रस्ण नहीं था तो फिर समास विधान व्यरत हो जाता। इसी को मैंने कहा कि यहां समस्त गतर्य अर्थ है यहां वीपसा आर्थ हम समास से ले रहे हैं। तो समास गत विपसार्थ की प्रतीती हो रही है नकी वाक्य गत विपसार्थ की प्रतीती वाक्य में जो दुतिया विवक्ति का प्रियोग किया है वह केवल अर्थमातर के वोधन के लिए किया है और वो अर्थमातर वोधन वाक्य इसलिए होता है कि हमारा लक्षण थम्भूत ख्यानभाग विपसासू प्रति परियन वही शूत्र के द्वारा इसका विधान किया गया है इसलिए इस अर्थ में इस सूत्र के विधान के सामर्थ से वह वाक्य का भी प्रयोग होता है नित्य समास होता हुआ भी सुत्रविधानसामर्थ्यात इसलिए इसका वाक्य में भी प्रयोग करने में कोई दिक्कत नहीं है अन्वर्थम तो जैसे कई जगा हम प्रयोग करते हैं कि यह अन्वर्थ संग्या है जैसे हमने कहा कि अभी भाव शब्द जो है ये अन्वर्थ संग्यक है तो अन्वर्थ सब्द का मतलब क्या है कि ये अर्थ के पीछे चलता है या अर्थ के अनरूप चलता है अब ध्यान दीजे यहां कि अर्थ जो है वहाँ अर्थ शब्द मतलब ये बीच में अभी चर्चा इसलिए चल रही है, कि हम सारा समास पढ़ रहे हैं, तो समास जब चर्चा चल रही है, तो हमने अभी कहा कि अनू शब्द जो है, उसका अलग-अलग अर्थों में समास करते हैं, तो अब जदी समास करते हैं तो ऐसी इस्थिती में अनू का अर्थ हम कहीं पश्चात लेते हैं अनू का अर्थ कहीं योग्य लेते हैं योग्यता लेते हैं तो हमने अभी कहा कि शब्द को देख करके हमें अर्थबोद करना पड़ेगा और सही बात तो ये होती है कि समास गत जो समस्त गत जो शब्द है वह अर्थ किसी अर्थ विशेश को बताता है और वह अर्थ विशेश जो होता है जहां जहां शास्त्रों में प्रकरण और ततत जो प्रकरत विशे है उसको ध्यान में रख करके प्रियुक्त होता है तो कुछ शब्द तो ऐसे है जो नित्य जिस रूप में प्रियोग होंगे वो उसी रूप में होंगे कुछ ऐसे होते हैं जो विशेश के आधार पर बदलते रहते हैं कुछ ऐसे हैं, जो समस्त घटक जो पद है, उस पद में उत्तरपदार्थ के आधार पर प्रियोग करते हैं, अब उदाहरण के तोर पर हमने प्रियोग किया कि अन्वर्था कर्म संया, यम अन्वर्थ संया वरतते, तो यदि ये संया, अन्वर्थ संया जो है, ये विशेश है, और अन्वर्थ यदि विशेशन है, तो विशेशन जब भी होगा, तो वो हमेशा बहुबरी समास होता है, ज्यानके बहुबरी समास हमेशा विशेशन ही होगा, क्योंकि उसका विशेश कोई अन्य होगा, अब ऐसी स्थिती में हमने कहा अन्वर्थ ये संग्या है तो संग्या है विशेश्य और उस संग्या विशेश्य को बताने के लिए हमने अन्वर्थ सब्द का प्रयोग किया तो अन्वर्थ सब्द का भी प्रयोग हम इस्तलिंग में करेंगे इस्तिलिंग में करेंगे तो उसका प्रयोग हमने कर दिया अन्वर्था अब यह जो अन्वर्था है इस अन्वर्था सब्द में अन्वर्थ जो है इस्तिलिंग तो कर लेंगे अन्वर्थ जो है उस अन्वर्थ का अर्थ क्या करेंगे तो अन्वर्थ का अर्थ क्या करेंगे क कि वह अनुशब्द के भिन्न भिन्न अर्थ होने के कारण क्योंकि उपसर्ग का अपना अर्थ कोई होता नहीं, उपसर्ग तो केवल अर्थ का द्योतक होता है, तो तद शब्दगत जो अर्थ है, उसी अर्थ को निपात भिन्न भिन्न शब्दों के द्वारा उपसर्ग भिन भिन्न शब्दों के साथ में प्रियुक्त होने से तद्गत अर्थ को बताता है जैसे अपन प्रयोग करते हैं कि प्राहारा, आहार, विहार, संगार, परिहार, बतित्याज तो यहां पर में जो अर्थ है जिस अर्थ को लेकर के हम अन्वर्थ को जो पारिभाशिक अर्थ करते हैं कि प्रकृत प्रत्यार्थ संबलित जो अर्थ निकल रहा हो उसी अर्थ के अनरूप जो प्रियोग होता हो अर्थ को प्रधान मान करके चलता है वह अन्वर्थ है तो भले ही वहाँ अनू योग्यता अर्थ का वाचक है कि प प्रक्रित्यस्य अर्थाह प्रत्यस्य वा योही अर्थाह अथवा अभयो संबलिताह यो अर्थाह अर्थात् प्रक्रित्य विशिष्टस्य सब्द समुदायस्य पदसमुदायस्य योही अर्थाह तम अर्थम अविलक्ष एव यत कार्यम करोती एवं भूताया संग्या सा अन पदेव आगच्छती ये तो ही प्रत्या अभूत तदभाव विशेकस्य सबदस्य निर्वचितस्य अभ्यई इतिशब्दस्य अर्थः अतेव समासकाल में जो अभ्यई नहीं होता है उसको भी अभ्यई का बोद करा दि तो अनु यहां अर्थ योग्य अर्थ होता हुआ भी यहां चूकि इस योग्यता अर्थ में होने पर भी यहां विशेकस्य इसका अन्य हो गया इसलिए हमने यहां बहुवरी समासका बोद की प्रत्यर्थम कर ले अन्वर्थम कर ले अब यहां अन्वर्थम यदि विशेकस्य कोई नपुन्शक लिंग होगा उसको आधार पर कर लेंगे तो अनू का अर्थ होगा तदन रूप अर्थ के आधार पर लेकिन वह समास विशेशिके आधार पर वहां बहुबरी का बोधक हो जागा लेकिन हमने कहा किसी में कि वह जैसे हमने कहा अनूरूपम तो यहां केवल हमको यह अर्थ बोध कराना मात्र अभिपसित है रूप के योग्य ये केबल रूप के जहां योग्यता अर्थ प्रधान है अन्य अर्थ कोई प्रधान नहीं है उसकी योग्यता मात्र को बताना है ऐसा जो योग्यता प्राधन्य विशेष्ट जो शब्द समुदाय होगा वहां पर में अभीभाव का बोध होगा इसलिए अन अर्थ की प्रतीत जहां होगी वहाँ अन्य समास में चला जाएगा इसलिये अनवर्थम इत्याजिय जब हम सब्द केबल अर्थ विषेस की युगिता को ले करके करते हैं तो वो युगिता अर्थ में तो अब बिभाय करेंगे अनवर्थम इती यदि वही अर्थ के रूप अन्य इस अर्थ की प्रतीत में जब चला जाएगा तो उस अर्थ की प्रतीत में होते ही वो बहुब्री में चला जाएगा इसलिए अन्वर्था संग्या अन्वर्था सब्दह अन्वर्थम पदम इत्याज विशेशन के रूप में प्रियोग होते ही ये बहुवरी में अन्य था अभी भाव समासे भवती मन्ने तत्र संक्षे पे न तावद मया किमभी अभी इतम अस्तू तो अभी अपना ये प्रसंग क्या चल रहा है कि प्रसंग ये चल रहा था अत्य हा अत्य शब्द अनुपूर्व यथा-यथा का योगिता विफ्षा यहां तक हो गया था अब विफ्षा के बाद में आता है पदार्थः नतिवरित्थी अब पदार्थः नतिवरित्थी ये अर्थ है अब इस अर्थ को बच्चे समझ लें अच्छे तर फैश्य पदार्थ मने अभी प् धर्म लेलो गुल्लेलो कुछ भी चीज लें तो जो हमारा अभिविश्त है वह हम अभी पढार्थ के रूप में बोध कर रहे हैं तो उस पढार्थ का नति भृत्ति नसे हैं व्रित्ति नाम व्रति कहते हैं ब्यभार को, सामाली रूप से समझाने के लिए मुझे बच्चों को ऐसे ही कहना पड़ेगा, तो ब्रित्ती क्या है ब्यभार, और अति ब्रित्ती, यदि ब्रित्ती का अतिक्राम्त कर दो, ब्रित्ती जादा कर दो, तो अति ब्रित्ती हो जाएगी, रथात ब्यभार का अतिक अतिवृत्ति और अतिवृत्ति न हो तो वो क्या कलाएगा अनतिवृत्ति अर्थात जैसा है जैसा विभार है जैसा विभार होना चाहिए जितना अपेक्षित है उसी के अनुरूप तो पदार्था अतिवृत्ति का मतलब यह हुआ कि तदगत योगता तदगत धर्म तो जि जितना धर्म है, जितनी गुन है, जितनी क्रिया है, उसी के अनरूप यदी कारी हो रहा है, उसी के अनरूप यदी आप चल रहे हैं, तो उसी के तरह अनरूप विभार करना को बोलेंगे अनतिव रित्ती, मैंने अतिक्रमन नहीं करना, जितनी लंबी चादर उतनी पैर फैला जितना सामर्थ उतना ही काम करना चाहिए। तो यह जो चीजे हैं तो पदार्था नतिवृत्ती इसको बताने के लिए पदार्थ सब्दुतों केवल अर्थबोध मात्र के लिए दिया कि वहत ताद्रिश वस्तु विशेस जिसका अतिक्रमन नहीं हो। तो किसी भी चीजों का अतिक्रमन अर्थ यदी नहीं होता हो, अतिक्रमन करना अर्थ यदी नहीं हो, अर्थात उसके अनुरूप ही हो, सीमा में ही रहा जाए। तो यहां अनुरूप का अर्थ भिन्द है। यहां अर्थ मात्र को बोधित करने के कर रहे हैं। लेकिन यहां सब्द भिन्द है, तदन कूल ही होना, यह अर्थ मात्र रहेगा। तो इस द्रिष्टी से किसी भी अर्थ विशेस, धर्म विशेस, गुन विशेस का जहां पर में अतिक्रमन नहीं हो। उसी को बोलेंगे हैं पदार्थ का अनतिक्रमन अनतिवृत्ति और ये अर्थ जदी किसी को बोध कराना हो तो उस अर्थ का बोधक जो अब्वे होगा उस अब्वे के साथ में भी सुबंत का बोध होगा समास होगा तो इसी तरह से उस अर्थ को बताने के लिए समास है तो पदार्था नतिवृत्ति ये कहते हैं इसी का उदाहरण इस पदार्था नतिवृत्ति का उदाहरण क्या दे रहा है तो हमें उदाहरण पदार्था नतिवृत्ति और साद्रिश अनतिवृत्ति यथा सक्ति यथा उस धर्म विशेष का अतिक्रम्न नहीं जहां डिक्ति है किया जाता हो ऐसे अर्थबूत कराने के लिए तो यहां अनितिक्रम में अर्थ का वाचक अब्य है यथा उस यथा शब्द का हम करेंगे समास तो ध्यान रखेगा कि यह यथा अनितिक्रम में अर्थ का वाचक है इसलिए अनितिक्रम में अर्थ में हम यथा शब्द का समास कर रहें तो सकतिम अनतिक्रम में सकतियम अनतिक्रम का वाचक अब्य कुन हो गया यथा समास कर लेंगे वहीं सकतिअम यथा समस पुरूरूप सारी परकरिया करके प्रयोंग बन जाएगा यथा सकती, यथा सकती के अभ्य होने के कारण, वही सूसू का लोप हो करके बन जाएगा प्रयोग यथा सकती, इसी तरह से, अब कहा साद्रिश्य, तो साद्रिश्य समानता का बोधक होता है, साद्रिश्य किसी की तुलना हम करते है, सामन रूप से साद्रिश्य का बोध होता एक पदार्थ को उपस्षित करके तत-धर्म को दूसरे में बताना उसके अनरूप अर्थबोद कराना ही तो यहां सब पर भी किसी ने किसी अनरूप अर्थ आ रहा है लेकिन सभी अनरूप में भिंड़ता है यह ध्यान रखने की है चले कोई बात नहीं अब यहां हम उदाहरन दे रहे हैं हरे है साद्रिश्यम इती सहरी यहां साद्रिश्य का वाचक अब्या है सह साद्रिश्य का वाचक अब्या है क्या सह तो इस सह अब्या का साद्रिश्य अर्थ में हम समास करने जा रहे हैं हरी के जैसा तो यहां हरी के जैसा में हरी साद्रिश किसी ने किसी में हम बताएंगे लेकिन जिसको बता रहे हो अलग चीज है लेकिन हरी गत धर्म को ले करके हम कारे कर रहे है तो सस्थी विवक्ती करके हमने विग्रा किया हरे साद्रिश्यम तो हरे शादृषय में हरी गस शादृषय का बाचक कभर हो गया सह तो सह का साथ समास करके स्थित प्रियोग बना लेंगे हम सह अरी अब ये इस्थिती बन कई अब सहहरी जो प्रियोग है इस प्रियोग को हम सहशब्द को सव अर्थ सव में परिवर्तन करते हैं अब इस सव को जब हम परिवर्तन करेंगे तो उस परिवर्तन के लिए जो नियम है ये हमको अब यहां पढ़ना पढ़ेगा तो अभी हमारी स्थिती ये आ गई कि सहहरी ये समास करके शह सब्द का पूर्व प्रियोग करके हमने सहहरी बना लिया अब आगे सूत्र आने वाला है एक जो सूत्र कहेगा कि अभी भाव समास में काल सब्द को छोड़ कर अन्य सब्द के साथ में यदी सह सब्द का समास हो तो उस सह के स्थान में सो आदेश हो जाता है इस तरह से यहां पर में आने वाला जो सूत्र है उस सूत्र से सह के स्थान में सो आदेश परिवर्तन कर दिये तो हमारा प्रियोग बने गया सो हरी और सो हरी अभ्याई संग्या अभ्या होने के कारण अभ्यादाब सुपा से सुप करके हम सो हरी प्रियोग बना लेंगे अब चुकि उदाहरन चल रहा है तो एक साथ उसको देख ले फिर जब वो सूतर आएगा वहां उसकी चर्चा करेंगे तो साद्रिष अर्थ आ गया तो योग्यता वीवसा पदार्था नतिबृत्ति और साद्रिष ये चारो यथा के अर्थ थे इन यथा के चारो अर्थों में समास हो गया अब उसके बाद में प्रयोग है सादर यथा आनपूर्वे अर्थ में अनपूर्वे अर्थ में अनपूर्वे अनपूर्वे भवा आनपूर्वे अनुपूर्व में से सम्मंदित अनुपूर्व को ले करके अनुपूर्व यहां भी अनुपूर्व विशेश अर्थ को बताएगा तो विशेश अर्थ को बता रहा है तो यह क्रम विशेश है जिसको हम आनुपूर्वी कहते है क्रम अनुशार अर्था जैसा पढ़ा गया त अक्षा भज्यन्ताम दिव्यन्ताम ये जो अक्षे है इनको भजो खाओ पीओ उत्यर्था तो ये जो तीन अक्षे है तो क्रमिक जो अन्य होता है उसको कहते हैं आनपूर्व तो आनपूर में क्रमिक किसी का भी बोद कर सकते हैं कि क्रमिक का मतलब हो गया कि किसी क्रम विशे बनाओ, छात्रों की बरिष्टता के आधार पर क्रम बनाओ, जो कुछ भी क्रम है, वो क्रम आपको तै करना है, लेकिन उस क्रम के ववस्थित रूप में यदिकारी को चलाना है, तो उस अर्थ को बताने के लिए हम कहेंगे आनपूर्वे कारी हो रहा है, मैंने करके एके करके जो चला है, उसे हम अनुपूर्व बोलते हैं, तो उस तद्धर्म अर्थ को अर्था अनुपूर्व के आधार पर किया जाने वाला जो उसको बोलेंगे आनुपूर्वे, आनुपूर्वे अर्थ का वाचक कौन है, अनुपूर्वे, अब हमने इसको प्रिय और अपक्षा में यहां जिसको क्रम बना रहे हैं, जिनको आधार बना करके क्रम नरधारन जिनके रूप में कर रहे हैं, जहां से उस शब्द को लें करके हम समास करेंगे। तो जेष्ठ अस्य करेंगे तो जेष्ठ गस जेष्ठानाम करेंगे तो जेष्ठ आम उससे में कोई तात्पर हमका हमारा नहीं है कि एक वचन करें वह वचन करें इस तरह से जेष्ठ गस जेष्ठ आम अनु समास अनपूर्ग अर्थका बाचत समास विग्रा प्रयोग करके ब पर लेंगे वन जाएगा अनुजेश्ठम इसी तरह से आगे युगपत अर्थ में युगपत कहते हैं साथ को तो यहां किसी का साथ अर्थ यदी बोध हो रहा है तो साथ में ध्यान दिजे साद्रिश अलग चीज़ है और साथ अलग चीज़ है साथ में दोनों की एक क्रिया म एक साथ होना आवस्यक है तो हम ने कहा साथ अर्थ को बताने के लिए युगपत अर्थ को यहां युपत अर्थ क्या है चक्र के साथ निकला रत के सहित निकला तो रत के सहित निकला या चक्र के साथ में तो सव चक्रम ये प्रयोग बनाना है तो यहां युगपत का वाचक अब्या है सहा और किसके साथ निकला चक्र के साथ तो अप्रधान अर्थ होने के कारण निकलने वाला कोई है इसे लिए अ अब प्रधान में तरतिया भी वक्ति है तो चक्र का सह ये स्थिति बनेगी और ये स्थिति बनने के बाद सह चक्र बना सह के स्थान में सह आदेश फिर आगे आने वाले सुत्र से तो सह चक्र बन जाएगा सचक्र का सूलाओगे सू काम करके हो जागा सचक्रम इस तरह से अब यही एक प्रधान था कल हमारा अभीभाव समास संपन होगा फिर अपन मिलेंगे दस पंद्रा मिनट के बाद में वाक्य पदियम के साथ तो अब यहीं इसको विराम देते हैं और आप लोग भी अब इसको छोरने लगे हो तो अब ज्यादा देर मुझे रोकना यहां ठीक नही हैं तो फिर अपन मिलते हैं दस पंद्रा मिनट के बाद इसी के साथ धन्यवाद और मैं भी विदा लेता हूं